आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, निम्नलिखित फलनों में से कौन सा एक न तो सम है और न ही विषम है? यानी कि हमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं या चार फलन दिए हुए हैं। फलन ए है एक्स स्क्वायर माइनस एक, फलन बी है एक्स प्लस तीन बटे दो, फलन सी है मोड ऑफ एक्स और फलन डी है एक्स स्क्वायर गुणा एक्स माइनस तीन। हम इनमें से जांच करनी है कौन सा फलन है जो न तो सम है और न ही विषम है। तो सबसे पहले देखते हैं समफलन क्या होता है। समफलन वो होता है जिसके लिए एफ ऑफ माइनस एक्स, यानी कि यदि हम फलन में एक्स की जगह माइनस एक्स रख दे फिर भी उसका मान किसके बराबर आता है, एफ ऑफ एक्स के बराबर आता है। यदि ये शर्त संतुष्ट करता है तो फलन होता है, दिया हुआ जो फलन है वो क्या होता है, समफलन होता है। और फलन विषम कब होता है, कोई भी फलन विषम कहलाता है यदि एफ ऑफ माइनस एक्स का मान बराबर आ जाता है माइनस एफ ऑफ एक्स के बराबर आता है। यानी कि फलन में एक्स की जगह माइनस एक्स रखने पर फलन क्या होता है, माइनस से गुणा हो जाता है, तो वो फलन विषम कहलाता है। अब देखते हैं हमारे प्रश्न में चार भाग दिए हुए हैं। पहले भाग के लिए क्या हो जाएगा, एक भाग में हमारा फलन है एफ ऑफ एक्स, एक्स के रूप में फलन है तो एफ एक्स लिख सकते हैं, तो एफ एक्स बराबर हो गया एक्स की घात दो माइनस एक। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, एफ ऑफ माइनस एक्स का मान निकालेंगे, तो एक्स की जगह माइनस एक्स रख देंगे, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर हो जाएगा माइनस एक्स का स्क्वायर माइनस एक हो जाएगा। अब किसी भी ऋणात्मक संख्या का अगर वर्ग करते हैं तो हमेशा क्या मिलता है, एक धनात्मक संख्या मिल जाएगी, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, एक्स का वर्ग माइनस एक, यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस एक हो गया, और ये किसके बराबर है, ये फलन एफ ऑफ एक्स के बराबर है। तो ये हो गया हमारे पास फलन एफ ऑफ एक्स, यानी कि कैसा फलन हो गया यहाँ परिभाषा से कि यदि एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर एफ ऑफ एक्स है तो ये हो जाएगा समफलन। अब देखते हैं प्रश्न का विभाग क्या है। प्रश्न के बी भाग में मैं पूछा है एक्स प्लस तीन बटे वे दो, तो एक्स प्लस तीन बटे वे दो, इसको मान लिया हमने क्या, ये फलन एफ ऑफ एक्स, एक्स के रूप में एक फलन है, तो यहाँ से क्या करेंगे हम एक्स जगह माइनस एक्स रख देंगे, तो यहाँ से क्या हो जाएगा एफ ऑफ माइनस एक्स ये बराबर हो जाएगा माइनस एक्स प्लस तीन बटे वे दो। अब हमें क्या करना है, इसको एक्स के फलन के रूप में लिखना है, तो हम क्या करेंगे इसमें माइनस कॉमन ले लेंगे, तो माइनस कॉमन लेने पर यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ बचेगा एक्स, और यहाँ माइनस कॉमन ले लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, माइनस का तीन बटे वे दो। लेकिन ये क्या है, फलन एक्स के रूप में नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे, ना तो ये फलन एफ ऑफ एक्स के बराबर है, बराबर नहीं किसके, एफ ऑफ एक्स के, और ये नहीं किसके बराबर है, माइनस एफ ऑफ एक्स, क्योंकि माइनस का एफ ऑफ एक्स क्या हो जाएगा, यहाँ से अगर हम निकाले तो माइनस एफ ऑफ एक्स बराबर हो जाएगा माइनस एफ ऑफ एक्स बराबर किसके हो जाएगा, माइनस एक्स प्लस तीन बटे वे दो के, जो कि ये क्या है इसके बराबर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या है माइनस का चिन्ह और यहाँ क्या प्लस होना चाहिए। तो हम क्या बोल सकते हैं, जो फलन एफ ऑफ एक्स बराबर है एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स प्लस तीन बटे वे दो न तो सम है, न तो सम और न ही विषम है, न ही विषम है। अब देखते हैं हमारे सी भाग के लिए। तो सी भाग में हमें क्या दिया हुआ है? मापांक एक्स, इसकी जांच करनी है हमें। तो प्रश्न का सी भाग फलन दिया हुआ है एक्स के रूप में, फलन एफ ऑफ एक्स बराबर है मापांक एक्स हो गया। अब हम क्या करेंगे, एफ ऑफ माइनस एक्स का मान निकालेंगे तो एफ ऑफ माइनस एक्स हो जाएगा, एक्स जगह माइनस एक्स रख देंगे तो मापांक माइनस एक्स। अब हमें पता है कि किसी भी ऋणात्मक संख्या को जब मापांक लगा देंगे तो हमें क्या होती है, हमेशा एक धनात्मक संख्या मिलती है। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, ये हो जाएगा मापांक ऑफ एक्स का मापांक हो जाएगा, और हमारा फलन क्या है वो भी एक्स के मापांक के बराबर है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा एफ ऑफ माइनस एक्स, ये बराबर हो जाएगा एफ ऑफ एक्स ये। तो हम क्या बोलेंगे, जो दिया गया फलन मापांक एक्स है, इसलिए फलन एफ ऑफ एक्स बराबर मापांक एक्स क्या हो जाएगा, एक सम फलन है, सम फलन है। अब देखते हैं प्रश्न का डी भाग क्या है। प्रश्न का डी भाग है एक्स स्क्वायर गुणा एक्स माइनस तीन के रूप में है। तो डी भाग कॉल कर लेते हैं। फलन का डी भाग हो गया एफ ऑफ एक्स, एक्स का एक फलन है, एक्स स्क्वायर गुणा एक्स माइनस तीन है। अब हम क्या रखेंगे, एक्स जगह माइनस एक्स रखेंगे तो एफ ऑफ माइनस एक्स बराबर हो जाएगा माइनस एक्स का वर्ग गुणा माइनस एक्स माइनस तीन हो जाएगा। तो ये मान किसके बराबर हो गया, माइनस एक्स का वर्ग हो जाएगा एक्स का वर्ग गुणा माइनस एक कॉमन निकाल लेते हैं। तो माइनस एक कॉमन निकालने पर यहाँ क्या बचेगा, ये हो जाएगा एक्स प्लस तीन बच जाएगा। तो इसका मान हमें किसके बराबर आ गया, ये बराबर हो गया माइनस का एक्स स्क्वायर गुणा एक्स प्लस तीन। अब हम इसको देखें, यदि हम यहाँ से माइनस एफ एक्स निकाले तो माइनस एफ एक्स का मान किसके बराबर हो जाएगा, वो बराबर हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर गुणा एक्स माइनस तीन के बराबर आना चाहिए। यानी कि हमारे पास यहाँ क्या एक्स प्लस तीन आ रहा, तो हम क्या बोलेंगे, ये बराबर किसके नहीं है, माइनस एफ ऑफ एक्स के, और ये किसके बराबर नहीं है, यदि एफ ऑफ एक्स है तो ये एफ ऑफ एक्स के बराबर भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या है प्लस का चिन्ह है और यह माइनस भी आ रहा बाहर। तो हम क्या बोलेंगे, ये न तो बराबर है एफ ऑफ एक्स के और न ही बराबर किसके, माइनस एफ ऑफ एक्स के। इसलिए जो दिया गया फलन एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर गुणा एक्स माइनस तीन न तो सम फलन है, न तो सम है और न ही न ही विषम फलन है, विषम फलन है। और हमें प्रश्न में क्या पूछा था, हमें प्रश्न में पूछा था कि कौन सा एक न तो सम है न ही विषम है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी। तो x प्लस तीन बटे दो और एक्स स्क्वायर गुणा एक्स माइनस तीन क्या है, न तो सम फलन है और न ही विषम फलन है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ से और ऑप्शन डी हो जाएगा, बी और डी न तो सम और न ही विषम फलन है, न ही विषम फलन है। ये हमारा उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।